हेलो दोस्तों, polytechnic courses की मांग बहुत ही तेजी से स्टूडेंट्स के बीच में बढ़ती जा रही है। इसका मुख्य कारण यही है कि करियर ओरिएंटेड courses आपको बहुत ही कम समय में सीखने के लिए मिल जाते हैं और इन courses का मेन फोकस आपको अपने पसंदीदा विषय में प्रैक्टिकल नॉलेज प्रोवाइड करना होता है, जिसकी ज़रूरत आगे नौकरी में होती है। इन courses में आपको theory come and practical skills ज़्यादा सिखाई जाती है, जिसकी वजह से इंडस्ट्री में polytechnic Diploma होल्डर की डिमांड बहुत ही तेज़ी से बढ़ती जा रही है। तो आज मैं आपको दुनिया भर में से टॉप टेन हाई सैलरी देने वाले polytechnic courses की डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, जैसे कि polytechnic course करने के लिए कितना समय लगता है, उस course को करने के लिए कितने रुपीस की फीस आती है, course कंप्लीट होने के बाद हमें कहाँ कहाँ पर जॉब मिल जाती है, फिर उस जॉब में हमें पर मंथ कितने रुपीस की सैलरी दी जाती है, ये सब के बारे में बताने वाला हूँ। और साथ ही साथ इस टाइप के courses करने के लिए आपको कॉलेज कहाँ से ढूंढना है और बेस्ट university कहाँ से ढूंढनी है, इसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और टॉप टेन हाई सैलरी देने वाले polytechnic courses के बारे में जान लेते हैं।
वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप अपना course इंडिया की बेस्ट university से करना चाहते हैं तो आप अपने लिए बेस्ट कॉलेज या फिर university College Vidya की website पर देख सकते हैं। यहाँ UG, PG and other online courses है जहां से आप अपना course सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको यहाँ कुछ बेसिक डिटेल फिलअप करनी होगी और कुछ क्वेश्चंस के आंसर देने होंगे। इसके बाद एआई मॉडल आपके लिए सूटेबल online universities या फिर एजुकेशन प्रोवाइडर्स की लिस्ट तैयार करेगा। यहाँ जितनी भी online universities की लिस्ट दिखेगी वो सभी गवर्नमेंट अप्रूव्ड है। यहाँ आपको दो विकल्प मिलते हैं, आप चाहे तो सीधे एक्चुअल university के अधिकारियों से बात कर सकते हैं या फिर आप फ्री ऑडियो या फिर वीडियो करियर counselling के लिए College Vidya के एक्सपर्ट से भी जुड़ सकते हैं। ये काउंसलर एडमिशन शुरू होने से लेकर प्लेसमेंट तक आपसे जुड़े रहेंगे। आप यहाँ पर fees, approvals, placement, student rating, EMI facility etcetera जैसे 30 प्लस इंपॉर्टेंट फैक्टर्स के आधार पर आसानी से अपने पसंदीदा university की तुलना कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर सबसे अच्छी बात यही है कि College Vidya आपको EMI का ऑप्शन प्रोवाइड करता है और आपको प्लेसमेंट सपोर्ट भी प्रोवाइड करता है। साथ ही online करियर बूस्टर प्रोग्राम भी प्रदान करता है, जिसकी कीमत 6,999 रुपीस है। लेकिन अगर आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके एडमिशन लेते हैं तो ये सर्विस आप फ्री में भी ले सकते हैं और फिर आप नेटवर्किंग के लिए उनके बड़े सीवी कम्युनिटी में भी शामिल हो सकते हैं। तो कुल मिलाकर यह आपके लिए वन स्टॉप सोल्यूशन है। website का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
तो दोस्तों सबसे पहले अभी हम लोग ये जान लेते हैं कि polytechnic course क्या होता है। दोस्तों polytechnic एक टेक्निकल course होता है जिसे Diploma course कहा जाता है। यह एक काफ़ी पॉपुलर course होता है जिसको आप टेंथ या फिर ट्वेल्थ के बाद कर सकते हैं। polytechnic का मतलब होता है कि Diploma इन इंजीनियरिंग। polytechnic के अंदर कई सारे ब्रांचेस आते हैं जिसकी पढ़ाई इसमें करी जाती है। polytechnic का कोई भी course कंप्लीट कर लेने के बाद आपको जूनियर लेवल इंजीनियर की पोस्ट मिल जाती है। बीटेक करने वाले लोग डिग्री हासिल करते हैं तो वही polytechnic से Diploma करने वाले स्टूडेंट्स को Diploma का सर्टिफिकेट दिया जाता है, जिसके बाद उन्हें किसी भी कंपनी में जूनियर इंजीनियर के पोस्ट पर जॉब मिल जाती है। तो अभी आप समझ गए होंगे कि एक जूनियर इंजीनियर बनने के लिए हम polytechnic का course करते हैं, वही एक सीनियर इंजीनियर बनने के लिए हम बीटेक का course करते हैं। बीटेक का course डिफिकल्ट तो होता है, साथ ही साथ काफ़ी लॉन्ग होता है। वही polytechnic का course काफ़ी सस्ता होता है, बहुत ही कम समय में किया जाता है और इसकी स्टडीज़ भी काफ़ी आसान होती है एज़ कंपेयर टू बीटेक। तो इसी के वजह से polytechnic course काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। तो दोस्तों अभी हम लोग टॉप टेन हाई सैलरी देने वाले polytechnic courses के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों polytechnic में सबसे पॉपुलर course है polytechnical diploma in computer science and engineering. ये टोटल थ्री इयर्स का course होता है जिसके अंदर आपको सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की पूरी डिटेल में नॉलेज दी जाती है। इस course को करने के लिए आपको अस्सी हज़ार रुपीज़ से लेके एक लाख बीस हज़ार रुपीज़ की फीस देनी पड़ सकती है। ये फुल course की फीस है। इस course को कंप्लीट कर लेने के बाद आप किसी भी आईटी कंपनी के अंदर जूनियर इंजीनियर के तौर पर जॉब हासिल कर सकते हो। वहां पर आपको एज अ फ्रेशर पंद्रह हजार रुपीज़ की सैलरी दी जाएगी। जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा वैसे वैसे आपकी सैलरी भी बढ़ती जाती है। फिर दोस्तों आप जॉब के साथ साथ साइड बाय साइड बीटेक का course भी कंप्लीट कर सकते हो, जिस course को कंप्लीट कर लेने के बाद आपको सीनियर इंजीनियर लेवल की पोस्ट मिल जाएगी, जहां पर आपको सैलरी भी ज़्यादा मिल जाएगी। तो दोस्तों सेकेंड course है polytechnic diploma in civil engineering. ये भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर course में से एक है। ये total three years long course होता है जिसके अंदर आपको कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड नॉलेज दी जाती है, जैसे कि बांध नहर कैसे बनाए, बिल्डिंग्स कैसे बनाते हैं, बिल्डिंग्स की जो डिज़ाइन होती है या फिर घर में जो one B H K one R K होता है उनकी कैसी डिज़ाइन क्रिएट करी जाती है, इन सभी के बारे में डिटेल में पढ़ाया जाता है। कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड सारी डिटेल में नॉलेज आपको polytechnic diploma in civil engineering के course के अंदर दी जाती है। इस course को करने के लिए आपको सत्तर हज़ार रुपीज़ से लेके डेढ़ लाख रुपीज़ तक की फीस देनी पड़ सकती है। ये course कंप्लीट कर लेने के बाद आप किसी भी बड़ी कंपनी के अंदर या फिर किसी भी बड़े बिल्डर के अंदर as a junior civil engineer के तौर पर जॉब हासिल कर सकते हो।
वहाँ पर आपको एज अ फ्रेशर पंद्रह से बीस हज़ार रुपीज़ की सैलरी दी जाएगी। जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता जाएगा वैसे वैसे सैलरी भी बढ़ती जाएगी। फिर बाद में बीटेक का course कर लेने के बाद आपको हाई सैलरी पोस्ट वाली जॉब भी दी जाएगी, क्योंकि तब आप एक सीनियर इंजीनियर के तौर पर जॉब हासिल कर सकोगे। थर्ड नंबर पर है Diploma इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। दोस्तों, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर की डिमांड हमेशा मार्केट में बनी रहेगी, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी एक ऐसी चीज़ है जिसके बिना मानव का जीवन चलना असंभव है। इसके लिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में Diploma करना आपके लिए एक फ़ायदे का सौदा हो सकता है। इस course को करने के लिए आपको थ्री इयर्स तक का समय लगेगा। इस course के अंदर आपको इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस की, इलेक्ट्रिक एलिमेंट्स की, साथ ही साथ पावर सोर्सेज की एंड इंडस्ट्री में यूज़ होने वाले एप्लीकेशंस की फुल डिटेल में थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल नॉलेज दी जाएगी, जिसके ज़रिए आप एक जूनियर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के तौर पर किसी भी बड़ी या फिर छोटी इलेक्ट्रिकल पावर सप्लाई कंपनी के अंदर जॉब हासिल कर सकते हो। और दोस्तों, इस course को करने के लिए आपको अस्सी हज़ार रुपीज़ से लेके एक लाख बीस हज़ार रुपीज़ की फीस देनी हो सकती है। ये फुल course की फीस है और courses की फीस कॉलेज के ऊपर भी डिपेंड करती है। जितना बड़ा कॉलेज होगा उतनी हाई उनकी फीस होगी। खैर, ये course कंप्लीट कर लेने के बाद आपको as a fresher junior engineer के तौर पर जॉब तो हासिल हो जाएगी। वहां पर दोस्तों आपको पंद्रह से बीस हज़ार रुपीज़ की सैलरी पर मंथ दी जाएगी। जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा वैसे वैसे आपकी सैलरी पच्चीस, तीस, थर्टी फाइव और फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक भी चली जाएगी। फिर बाद में बीटेक का course कर लेने के बाद आप एक सीनियर इंजीनियर बन ही जाओगे। फोर्थ नंबर पर है polytechnical diploma in mechanical engineering. ये course थ्री इयर्स का होता है। इसके अंदर आपको मशीन्स की डिज़ाइन, मैन्युफैक्चरिंग एंड मशीन्स का मेंटेनेंस करने के बारे में सिखाया जाता है, क्योंकि बड़ी-बड़ी कंपनीज के अंदर कई सारी मशीनरीज होती है जिनका मेंटेनेंस करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है, जिसके लिए कंपनीज या फिर इंडस्ट्री में जूनियर मैकेनिकल इंजीनियर को हायर किया जाता है। तो जो भी Diploma इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग का course कर लेता है उन्हें इस पोस्ट पर जॉब मिल जाती है, जहां पर दोस्तों आपको बीस से पच्चीस हज़ार रुपीज़ की सैलरी एज अ फ्रेशर दी जाती है, क्योंकि यहाँ पर काम का लोड भी ज़्यादा होता है और काम थोड़ा रिस्की भी होता है। साथ ही मैकेनिकल इंजीनियर की जो स्टडीज़ होती है वो दूसरे courses के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट भी मानी जाती है। इसी तरीके से पाँचवें नंबर पर है Diploma इन पेट्रोलियम इंजीनियरिंग। दोस्तों, एक टू इयर्स का अंडर ग्रेजुएशन Diploma प्रोग्राम होता है जिसे पेट्रोलियम इंडस्ट्री में करियर बनाने के लिए किया जाता है। अगर आपको पेट्रोलियम इंडस्ट्री में काम करने की इच्छा है तो दोस्तों आप ये सिंपल टू इयर्स का Diploma इन पेट्रोलियम इंजीनियरिंग का course कर सकते हो।
इस course को करने के बाद आप अलग-अलग ट्रिपिंग टेक्निक, तेल और गैस के प्रोडक्शन के बारे में और पर्यावरण संरक्षण और सुरक्षा के बारे में जानेंगे। इस course को कंप्लीट कर लेने के बाद आप किसी भी बड़ी ऑयल एंड गैस कंपनीज के अंदर जूनियर पेट्रोलियम इंजीनियर के तौर पर जॉब हासिल कर पाओगे, जिसमें आपको एज अ फ्रेशर 25 से तीस हज़ार रुपीज़ की सैलरी दी जाएगी। क्योंकि दोस्तों पेट्रोलियम इंजीनियर का काम मोस्टली समंदर के अंदर और बीचों बीच होता है, तो इसमें जान का खतरा भी काफ़ी ज़्यादा होता है। लेकिन अगर आपको एडवेंचर में घूमना ज़्यादा पसंद है तो इस केस में आप पेट्रोलियम इंजीनियर का course करके आप अपनी लाइफ सेट कर सकते हो। यहाँ पर सैलरी इंक्रीमेंट काफ़ी तेज़ी से होता है, जिसमें आपको साल में सिर्फ छः महीना काम करना होता है, लेकिन आपकी साल भर की कमाई इन छः महीने में ही हो जाती है। इसलिए अगर आप कम समय में ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हो तो Diploma इन पेट्रोलियम इंजीनियरिंग आपके लिए एक बेस्ट चॉइस हो सकती है। तो इसी तरीके से Diploma in chemical engineering, Diploma in mining engineering, Diploma in biomedical engineering, Diploma in automobile engineering, Diploma in hospitality management, Diploma in business administration etcetera जैसे कई सारे हाई सैलरी देने वाले polytechnic courses हैं। और इनमें से कोई भी एक course करने के लिए आपके लिए कौन सा कॉलेज बेस्ट रहेगा ये बताने का काम कॉलेज विद्या डॉट कॉम करेगा। तो इसीलिए आज ही कॉलेज विद्या की website विजिट करो एंड अपने लिए बेस्ट कॉलेज ढूंढो। उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए और ऐसे वीडियोस हर रोज़ देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।